देश के चार शंकराचार्य, उन्होंने मना कर दिया है। राम मंदिर उद्घाटन समारोह का एक तरह से अगर कहें कि वो बहिष्कार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि राम मंदिर का उद्घाटन जिस तरह से हो रहा है वो शास्त्रों के अनुसार नहीं है, अधूरे मंदिर का उद्घाटन किया जा रहा है। और इस बात को कहते हुए देश के चारों शंकराचार्यों ने मना कर दिया है कि वो इस मंदिर के उद्घाटन में नहीं जाएंगे। आखिरकार वही होता हुआ नजर आ रहा है जिस बात का डर था। संसद बनी तो संसद का जो है वो लोगों ने विरोध किया कि संसद को जल्दबाजी में उसका उद्घाटन करवा दिया गया, फिर उसमें उद्घाटन में राष्ट्रपति जी को नहीं बुलाया गया। और अब जब मंदिर का उद्घाटन हो रहा है तो भी नरेंद्र मोदी के ऊपर जो सबसे बड़ा आरोप लग रहा है वो यही आरोप लग रहा है कि आप जल्दबाजी में चुनावी फायदा लेने के लिए उद्घाटन कर रहे हो। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, शंकराचार्य इस बात को कह रहे हैं। सुनिएगा आप कि शंकराचार्य क्यों मना कर रहे हैं इस बात को। शंकराचार्यों ने इस बात को कहा है और शंकराचार्यों की ये बात बहुत मायने रखती है, क्योंकि आपको शास्त्रों की कितनी समझ है, मुझे कितनी शास्त्रों की समझ है। धर्म के मामले में कम से कम जो है हमें उन्हीं लोगों को जो है, अगर धर्म के रास्ते पर अगर कोई चलता है तो धर्माचार्यों की बात को ही जो है माना जाएगा। अगर कोई गणित का कोई सवाल हल करना चाहता है तो मैं क्या कहता हूं, आप क्या कहते हो, वो मायने नहीं रखता है। गणित का अध्यापक जिस बात को कहता है वो मायने रखेगा। या फिर आप जो है वो धर्म की, धर्माचार्यों की बात ही मत करिए, फिर आप साइंस के हिसाब से उससे चलिए। लेकिन धर्माचार्य इस बात को कह रहे हैं, शंकराचार्य इस बात को कह रहे हैं कि राम मंदिर का उद्घाटन वो जल्दबाजी में करवा दिया गया है और चारों के चारों शंकराचार्य, दिखाइए जरा चारों शंकराचार्यों की तस्वीर, स्वामी निश्चलानंद सरस्वती, भारती कृष्ण जी, स्वामी श्री भारती कृष्ण जी और स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती और स्वामी सदानंद महाराज जी, ये चारों शंकराचार्य, ये चारों शंकराचार्य नहीं जा रहे हैं राम मंदिर के उद्घाटन में, चारों नहीं जा रहे हैं। और क्यों नहीं जा रहे? तर्क क्या दिया है? तर्क दिया गया है इनकी तरफ से कि जो उद्घाटन हो रहा है वो शास्त्रों के अनुसार नहीं है, शास्त्रों की विधि का पालन नहीं किया जा रहा है, अधूरे मंदिर का उद्घाटन किया जा रहा है। एक एक करके शब्दशः मैं आपके सामने रखूंगा। और जो बयान है शंकराचार्य जी का, जो बयान है उस शंकराचार्य के बयान को आप सुन लेंगे तो आप कहेंगे कि अब शंकराचार्य को जो है क्या देश में अब जिस तरह से एक सर्टिफिकेट वाली गैंग है जो फटाफट किसी को भी विधर्मी, देशद्रोही घोषित कर देती है, तो शंकराचार्य को क्या कहेगी। शंकराचार्य जी का अभी अभी बयान आया है, और मैं चाहता हूं कि अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती जिन्होंने इस बात को कहा है कि चारों शंकराचार्य नहीं जा रहे हैं, तो इस बात को जो है आप सुने, गहराई से सुने, और उसके बाद में एक एक शब्द से मैं शंकराचार्य के बयान वो आपके सामने रखूंगा। तो सबसे पहले जो है वो आप शंकराचार्य का बयान सुनिए। शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती, उनका बयान जो है वो आप सुन लीजिए। और इसके पीछे बड़ी वजह क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। बड़ी वजह है रामानंद, ये चंपत राय, चंपत राय का एक बयान। और चंपत राय कौन व्यक्ति है ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। चंपत राय का नाम तब भी सामने आया था जब मंदिर घोटाले का बात हुआ। चंपत राय का बयान तब भी सामने, चंपत राय का नाम तब भी सामने आया था जिस वक्त में राम मंदिर को लेकर के जमीन की खरीद फरोख्त में बीजेपी नेताओं के, बीजेपी पार्षदों के नाम निकल करके सामने आए थे और पता यह चल रहा था कि करोड़ों के भाव कोड़ियों की जमीन खरीद ली गई है, माफ कीजिए वो कोड़ियों की जमीन जो करोड़ों के भाव खरीद ली गई है। तो उस वक्त में भी चंपत राय का बयान सामने आया था। और अब चंपत राय के लगातार जो इंटरव्यू छप रहे हैं बड़े बड़े अखबारों में, तो चंपत राय के कहने से हो रहे हैं, खुद के वजह से हो रहे हैं, या कोई ऊपर से कनेक्शन है, या सब ये शंकराचार्यों को बाहर करने का रास्ता, जिम्मेदारी वो चंपत राय को डाल दी गई है। उस पर मैं विस्तार से बात करूंगा, लेकिन पहले जरा स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती वो क्या कह रहे हैं एक बार आप सुन लीजिए। ये बहुत बड़ी बात है। स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती जिस बात को कह रहे हैं अपने आप में बहुत गंभीर बात है। और कोई धर्माचार्य इस बात इस तरह से आरोप लगा रहा है, और ये कोई ऐसे संत नहीं है कि चलिए किसी गली चौराहे में कोई बैठे हुए संत है या किसी नुक्कड़ चौराहे पर कोई छोटा मोटा मंदिर है और वहां पर, हालांकि मंदिर अगर छोटा हो गया तो भी उसकी मान्यता उतनी ही, उसमें उतनी ही प्राण प्रतिष्ठा मानी जाती है। लेकिन मैं आपको एक उदाहरण के तौर पर बता रहा हूं कि कहीं पर जो है गली नुक्कड़ चौराहे पर कई लोग जो है वो अपना छोटा सा मंदिर खोल करके बैठ जाते हैं, तो उस तरह से नहीं है। ये शंकराचार्य है और ये वो लोग हैं जिनका सुप्रीम कोर्ट के फैसले में इनको पक्षकार के तौर पर रखा गया। ये वो बात कहने वाले लोग हैं, ये वो लोग हैं जो अलग-अलग कोर्टों के अंदर गवाही देने के लिए बैठे रहे वहां पर पूरे पूरे दिन तक, कई कई दिनों तक कोर्टों के अंदर, और इनकी गवाही लिखी गई है बाकायदा मंदिर के फैसले के अंदर। पक्षकार हैं ये, और यही इस बात को कह रहे हैं कि साहब जो उद्घाटन हो रहा है वो अधूरे मंदिर का हो रहा है, और अधूरे मंदिर का उद्घाटन शास्त्रों के हिसाब से गलत है और इसलिए हम नहीं जा रहे। बहुत बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूं। शंकराचार्य जी का जो बयान है वो मैं आपको सुनाता हूं। शंकराचार्य के बयान से काफी कुछ जो है वो क्लियर हो जाता है कि शंकराचार्य का ये कहना, इसका मतलब आप समझिए, इसके मायने आप समझिए। लेकिन अगर किसी और के बारे में अगर शंकराचार्य ने इस तरह से टिप्पणी की होती तो अभी तक तो शंकराचार्य को लेकर के पता नहीं क्या क्या कहा जाता। अभी शंकराचार्य जी का बयान सुनाइए एक बार।
शंकराचार्य वहाँ पर नहीं जा रहे हैं। कारण क्या है, क्यों नहीं जा रहे हैं? किसी राग द्वेष के कारण नहीं, बल्कि शंकराचार्यों का ये दायित्व है कि वो शास्त्र विधि का पालन करें और करवाएँ। अब वहाँ पर शास्त्र विधि की उपेक्षा हो रही है। सबसे पहली उपेक्षा क्या है कि मंदिर अभी पूरा बना नहीं और प्रतिष्ठा की जा रही है। कोई ऐसी परिस्थिति नहीं है कि अपने को अचानक कर देना पड़े। देखो, किसी समय।
देखिए, सुनिए, अभी समझिए इस बात को, क्या कह रहे हैं शंकराचार्य। कह रहे हैं कि हम नहीं जा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम नहीं जा रहे हैं। और क्यों नहीं जा रहे हैं? वो इसलिए हम नहीं जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पर मंदिर पूरा बना नहीं है और मूर्ति स्थापित की जा रही है, उसकी प्राण प्रतिष्ठा की जा रही है, और ऐसा कोई जरूरी दिखता नहीं है कि अभी होना चाहिए ये। अगर अब नहीं हो पाए तो कभी नहीं हो पाएगा, ऐसा कोई विषय ही नहीं है वहाँ पर। लेकिन ना जाने क्यों, और एग्जैक्ट उनका बयान सुन लीजिए आप शब्दों में आप, चारों शंकराचार्य प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जा रहे हैं, कोई द्वेष नहीं है, हमारा धर्म है कि शास्त्र विधि का पालन करें और करवाएँ। वहाँ इसका पालन नहीं हो रहा है, मंदिर अधूरा है, मंदिर का निर्माण कार्य वो अधूरा है। देखिए, बहुत बड़ी बात कह रही है, ये कह रहे हैं कि हमारा धर्म क्या है। हमारा धर्म ये है कि जब तक वहाँ पर मंदिर का निर्माण पूरा नहीं हो जाता है तब तक वहाँ पर मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा नहीं करवाई जा सकती है। शास्त्रों का पालन करना वो हमारा काम है। शास्त्रों के अंदर जो विधि लिखी गई है उसका पालन करना और उसका पालन करवाना अपने जजमान से, वो हमारा काम है। और अगर वो नहीं हो रहा है तो फिर अपने तरीके से करिए। देखिए, कोई व्यक्ति किसी पंडित जी को या किसी जो है वो शास्त्रों को जानने वाले को या जो है वो किसी शंकराचार्य धर्माचार्य को क्यों बुलाता है अगर कोई धर्म का काम करता है? ये दो बिल्कुल अलग-अलग डिबेट है कि मंदिर के विषय पर भी बात क्यों किया जाए या क्यों मंदिर के लिए बात की जाए, वो एक अलग बात है। लेकिन अगर धर्माचार्यों के हिसाब से देखें तो कोई व्यक्ति किसी धर्माचार्य शंकराचार्य को अपने घर पर कोई बड़ा उत्सव होता है तो क्यों बुलाता है? क्योंकि जाहिर सी बात है, अगर किसी को गणेश जी की आरती पढ़नी है, हनुमान जी की आरती पढ़नी है, राम जी की आरती पढ़नी है या राम स्तुति करनी है, तो गूगल से डाउनलोड करके भी पढ़ लेगा। कुछ किताबें आएँगी, उन किताबों को देख करके वहाँ से पढ़ लेगा वो। लेकिन किस तरह से हवन करवाया जाए, हवन की विधि क्या होगी, हालाँकि वो ठीक है कि आदमी अगर देखे समझे तो फिर वो उसको विधि पता चल जाती है, वो कर सकता अपने हिसाब से। लेकिन वो चाहता है, कोई भी आदमी ये चाहता है कि जब मैं काम कर रहा हूं तो कम से कम वो काम जो है पूर्ण रूप से सफल हो। और ये ये इंटरव्यू है जिसका मैं जिक्र कर रहा था, इस इंटरव्यू पर मैं आऊंगा, लेकिन इस बात को पूरी करते हैं पहले। इस इंटरव्यू से जो है वो सारा बखेड़ा खड़ा हुआ है और ये अकेला इंटरव्यू नहीं है, चंपत राय के इसी तरह के ना जाने कितने बयान है जिसकी वजह से बखेड़ा खड़ा हुआ है। तो देखिए, कोई भी व्यक्ति धर्माचार्य शंकराचार्य को अपने घर बुलाता है, कोई बड़ा उद्घाटन करता है, कोई फैक्ट्री का उद्घाटन है, किसी का अपने घर का उद्घाटन है या किसी और चीज का उद्घाटन है, तो इसलिए बुलाता है ताकि वहां पर सही तरीके से काम हो, सही तरीके से पूजा हो, विधिवत तरीके से जो विधान है उसके तरीके से पूजा हो, और उसके बाद में सही से जो है वो चीजें सारी वहां पर सही का तरीके से काम करे। जो लोग धर्म को मानते हैं उनका, उनकी कम से कम सोच ये रहती है। लेकिन धर्म क्या कहता है, शास्त्र क्या कहते हैं? शंकराचार्य कह रहे हैं कि शास्त्री कहते हैं कि जब मंदिर अधूरा पड़ा है, वहां पर मंदिर निर्माण का कार्य पूरा नहीं हुआ है वहां पर, और जो काम वहां पर हो रहा है वो शास्त्रों के हिसाब से नहीं हो रहा है वहां पर, तो फिर हम ऐसे मंदिर में जा कैसे सकते हैं? हम ऐसे मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में कैसे जा सकते हैं? और ये बात वो नहीं है कि हमने ट्रस्टी क्यों नहीं बनाया, ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, ऐसे क्यों नहीं है, वैसे क्यों नहीं है। ये सीधे तौर पर कह रहे हैं कि जो उद्घाटन हो रहा है वो शास्त्रों की विधि के अनुसार नहीं हो रहा है और इसलिए हम वहां पर नहीं जा रहे। अब बताइए, मेरे को तो शास्त्रों का बहुत ज्यादा ज्ञान नहीं है, मैंने तो अपनी पत्रकारिता पढ़ी है, मैंने तो अपनी जो है वो स्कूल कॉलेज की जो डिग्री की जो पढ़ाई है वो किया है, तो शास्त्रों की जो ज्ञान है वो तो ये लोग कहेंगे कि सही काम है या गलत काम है, वो तो ये बताएंगे। खैर, अभी चंपत राय का जरा इंटरव्यू दिखाइए। ये चंपत राय जो है, इनका बड़ा जो है वो योगदान अपने आप में है। अब योगदान किस हिसाब से कहा जाए या किस हिसाब से उनके ऊपर उंगलियां उठ रही है वो कहा जाए, वो तो खैर आप लोग तय करिए। लेकिन इनका एक इंटरव्यू छपा है और इस इंटरव्यू ने जो है वो इसकी जो हेडलाइन है उसको जरा समझिए आप ध्यान से। इसकी हेडलाइन ने हंगामा खड़ा कर दिया है कि चंपत राय का जो इंटरव्यू आया है, इस चंपत राय के इंटरव्यू से एक तरह से हंगामा खड़ा हो गया है। और इसमें क्या कहा गया है, इसकी हेडलाइन जो है वो अपने आप में वो अपने से नहीं बनी है, क्योंकि ये बयान दिया है चंपत राय ने, इस बात को कहा है मंदिर रामानंद संप्रदाय का है। राम मंदिर को एक तरफ बीजेपी कहती है कि मुसलमान भी मस्जिदों के अंदर जय श्री राम का उद्घोष करें, हाँ? बीजेपी के, वीएचपी के ये नेता इस तरह से बार बार लगातार बयान दे रहे हैं कि मुसलमान भी जो है वो मस्जिदों के अंदर वो करें, वो उद्घोष करें, जयकारे लगाएं, स्तुति करें वहां पर। और यहां पर राम मंदिर को, जिसके लिए कहा जा रहा है कि भाई 500 साल के बाद राम मंदिर बन रहा है, पूरी दुनिया में जो हिंदू धर्म के संप्रदाय के जो लोग हैं उनकी आस्था है राम को लेकर के, और उसमें भी आप अलग अलग संप्रदायों में बांट दे रहे हैं मंदिर को।
कि राम मंदिर जो है वो फला संप्रदाय का ही है। राम मंदिर रामानंद संप्रदाय का है, शैव और शाक्त्य और सना सन्यासियों का नहीं है। बताइए भाई, हमने आज तक कोई ऐसा बयान नहीं देखा। मैंने अपनी अभी तक की पत्रकारिता के अंदर, अभी तक की अपनी ज़िंदगी के अंदर कभी जब भी कभी मंदिर को लेकर के जो संघर्ष को पढ़ते हैं या जो लड़ाई लड़ी गई उसको पढ़ते हैं या जो गैरकानूनी काम किया गया उसको पढ़ते हैं, तो कभी इस ये बयान नहीं दिखा कि फलाने संप्रदाय के लोग ही आए क्योंकि फलाने संप्रदाय का ही मंदिर है और फलाने संप्रदाय के लोग नहीं आए। ऐसा कोई बयान नहीं दिखा। वहाँ पर तो हिंदू है चलिए, और यहाँ पर संप्रदाय तक बात आ गई है। क्या कहेंगे इसको आप? और इसी बयान ने जो है, इसी बयान ने हंगामा खड़ा कर दिया है और इसी बयान की वजह से, इसी बयान की वजह से जो है वो वहाँ पर जो संन्यासी है, साधु संत है, उनके अंदर गुस्सा है और भर भर करके जो है चंपत राय की ऐसी बड़ाई की जा रही है, ऐसी प्रशंसा की जा रही है कि आप मत पूछिए। और कौन-कौन से नेताओं को न्योता भेजा गया है या कौन-कौन से नेताओं को न्योता जाएगा, चंपत राय को आप हल्के में मत लीजिए। जिस बात को चंपत राय कह रहे हैं, ये चंपत राय जो है महासचिव हैं श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के। हालाँकि ये ट्रस्ट जो है वो बताते हैं कि अभी अभी आया है। शंकराचार्य तो इस बात को लेकर भी सवाल खड़े कर रहे हैं कि जिस ट्रस्ट ने, जिस रामालय ट्रस्ट ने संघर्ष की लड़ाई लड़ी, संघर्ष किया, कोर्ट में गया, कोर्ट में पक्षा, पक्षकार बने हम लोग, और उस रामालय ट्रस्ट को दरकिनार कर दिया गया, किनारे कर दिया गया है और एक नया ट्रस्ट इन लोगों ने बनाया है और उस ट्रस्ट के जो है ये महासचिव है, महासचिव है श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट क्षेत्र के। और ये जो है वो तय कर रहे हैं अब आजकल कि कौन-कौन से नेता या ये उन लोगों में है जो तय कर रहे हैं, आप इसको ऐसे कह लीजिए कि कौन-कौन सा नेता आएगा। अब आप समझ सकते हैं पोजीशन इनकी कितनी जबरदस्त है, कितनी ऊँची पोजीशन पर है ये। तो ये प्राण प्रतिष्ठा के अंदर, प्राण प्रतिष्ठा में 125 संत परंपराओं के महात्मा, सभी 13 अखाड़े व 6 दर्शन के महापुरुष धर्माचार्य आएँगे। रीतियों, पूजा पद्धतियों को लेकर के चंपत राय ने ये उपमिता वाजपेयी और महेंद्र तिवारी के साथ में इंटरव्यू दिया है। ये ऊपर जो है वो लिखा हुआ है, ये जो इंटरव्यू के शुरुआत में। और इंटरव्यू का पहला सवाल आप देखिए क्या गजब जो है वो, अब किसको क्या कहेंगे आप, पहले मैं सवाल पढ़ देता हूँ आपके लिए। आपके लिए चंपत राय से सवाल पूछा गया है, आपके लिए व्यस्तम वक्त है, बिल्कुल बेटी के बाप वाली स्थिति है।
इतना बड़ा उत्सव है अयोध्या में और उसमें आप पर इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी है, ये सवाल है। मतलब सवाल क्या है ये? इंटरव्यू का पहला सवाल जो आपके सामने है, फुल ये जो है वो पूरी स्क्रीन पर इन्हीं को चलाइए, आधी स्क्रीन पर, हाफ़ विंडो में। तो आप ये बताइए, पहला सवाल पहला सवाल मैं फिर से पढ़ रहा हूँ आप लोगों के लिए, ध्यान से सुनिए। सवाल पूछा गया है चंपत राय से कि आपके लिए व्यस्तम वक्त है, सबसे मतलब बिज़ी है आप इस टाइम पर, बिल्कुल बेटी के बाप वाली स्थिति है, इतना बड़ा उत्सव है अयोध्या में और उसमें आप पर इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी है, आगे कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है, कुछ नहीं है। मतलब कि ये ऐसा दिखाया जा रहा है, ऐसा बताया जा रहा है कि जैसे चंपत राय ही सब कुछ कर रहे हो और चंपत राय की बेटी की शादी हो और चंपत राय बेटी की शादी में जैसे एक बाप व्यस्त होता है तो वैसे व्यस्त हो। हालाँकि चंपत राय जी की बेटी की शादी में भी मुझे नहीं लगता कि इतना किसी ने उनको कहा होगा कि आप अपनी बेटी की शादी में बहुत व्यस्त हैं, क्योंकि इतने बड़े बड़े लोगों के ना जाने कितने हज़ारों हाथ होते हैं, कितने पाँव होते हैं। हाँ, जैसे एक आम आदमी के दो हाथ होते हैं, दो पैर होते हैं, और आम आदमी की चक्री बंधी रहती है कि उधर से बाराती आ रहे हैं, उधर से हलवाइयों के पास में जो है वो रसगुल्ले खत्म हो गए हैं, गुलाब जामुन गर्म नहीं हुए हैं, गाजर का हलवा ठंडा पड़ा हुआ है, या रसमलाई में जो है वो अभी दूध नहीं वो खत्म हो गया है, तो आदमी का चक्कर बंधा रहता है। लेकिन जब आप बड़े लेवल पर चले जाते हैं तो आपके कई हाथ पैर आ जाते हैं, आपके कई हाथ पैर हो जाते हैं, पैसे के हिसाब से हो जाते हैं, रसूख के हिसाब से हो जाते हैं। फिर आप बड़े बड़े जो है वो लोगों को बुलाते हैं जो शादी ऑर्गेनाइज करते हैं, वेडिंग ऑर्गेनाइजर को बुलाते हैं, और उसके बाद में कहते हैं हमारी शादी में तो मोदी जी आ रहे हैं, तो शादी कुछ इस तरीके से होनी चाहिए मोदी जी को पसंद आ जाए। यहाँ कुछ ऐसा लगाओ, वहाँ कुछ वैसा लगाओ, और खाने में कुछ ऐसा रखो, और वैसे उसके बाद में ऐसे देना और उसके बाद में वैसा देना। तो ऐसे बताइए कहाँ चक्री बनेगी? वो तो चक्री बनी नहीं आदमी की, चक्री बनती है बेचारे गरीब आदमी की, जिसका गाँव देहात में बेटी का ब्याह होना है उसकी चक्री बनती है। तो ऐसा सवाल जो इनसे पूछा गया, ऐसे ऐसे इंटरव्यू हो रहे हैं साहब के, जैसे बेटी का ब्याह इन्हीं का है तो मतलब अब जवाब सुनिए इनका, ये कह रहे कि नहीं ऐसा नहीं है, बेटी के बाप वाली हालत नहीं है, बड़ी सहजता से सब कुछ हो रहा है, मैं अकेला कुछ नहीं करता हूँ, कोई भी काम एक आदमी नहीं करता है, हमेशा टोली काम करती है, टोली के ऊपर भगवान की इच्छा होती है तो काम संपन्न होता है। मतलब उधर से दोनों आदमी दोनों की प्रशंसा किए जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर के इस तरह से इंटरव्यू हुआ है।
इस तरह से सवाल जवाब जो है इस इंटरव्यू के अंदर पूछे गए और इस इंटरव्यू के अंदर इन्होंने इस बात को कह दिया। जब मतलब कि आदमी जो है, या तो आप जो चौकन्ने हो जाते हैं, देखिए इंटरव्यू में ऐसे ही इंटरव्यू में ऐसी लच्छेदार बात निकल करके आती है। अगर हम और आपको इंटरव्यू लेंगे या सामान्य तौर पर पूछेंगे तो पचासों चीज़ पूछ लेंगे। इतने लोग आएँगे, इतने लोगों की पार्किंग की व्यवस्था क्या है, कोई दुर्घटना हो गई उसके लिए व्यवस्था क्या है, अस्पताल में कितने बेड बढ़वाए हैं उसकी व्यवस्था क्या है, बिजली की व्यवस्था क्या है, होटलों में मनमाना चार्ज तो नहीं लिया जाएगा उसकी व्यवस्था क्या है, प्रशासन के साथ में कितनी बैठकें हुई हैं, खाने पीने का क्या व्यवस्था है, शौचालय की क्या व्यवस्था है, जो गरीब आदमी उनके लिए आपने क्या व्यवस्था की है, क्योंकि जो पैसे वाला नहीं है क्या उसको नहीं पूछेंगे आप? श्रद्धालु तो श्रद्धालु है साहब, उनके लिए आपने क्या व्यवस्था बनाई है? तो अगर हमारा जैसा कोई आदमी, हमारा जैसा कोई पत्रकार अगर सवाल जवाब करने लगेगा वहाँ पर, पचासों चीज़ पूछ लेगा और उसमें सामने वाला आदमी जो है चौकन्ना हो जाता है, चौकन्ना हो जाता है और वो नपा तुली बात जो है वहाँ पर करेगा, नपी तुली जो शब्दों को बोलेगा, नपी तुले अंदाज में बात करेगा और बहुत कम से कम शब्दों को खर्च करेगा। लेकिन सामने जब लच्छेदार वहाँ पर सवाल करने वाले, बेटी के बाप की हालत बताने वाले जब वहाँ पर ऐसे ऐसे महानुभव बैठ जाएँगे आपके, तो आपको बिल्कुल कंफर्ट फील होने लगता है। आप फिर कुर्सी के ऊपर ऐसे पीछे जा करके पैर पे पैर रख करके और आराम से बैठ करके फिर बात करते हैं आप, और फिर आपकी जो शब्दों की पकड़ है वो खत्म हो जाती है, और शब्दों की पकड़ खत्म हो जाती है तो फिर आप वो बोल जाते हैं जो आपको कभी नहीं बोलना चाहिए था। ये बात इन्होंने कह दी कि राम मंदिर रामानंद संप्रदाय का है। आज तक आपने कभी सुना है कि राम जो फलाने संप्रदाय के थे? और चलिए ठीक है, कह दिया जाए कि भाई ठीक है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि राम जी क्षत्रिय थे, राम जी जो है वो राजा थे। थोड़े दिन पहले बवाल हुआ, हंगामा हुआ कि राम जी जो है वो मांसाहारी थे। बीजेपी के कुछ नेताओं ने कहा कि राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा है, उस दिन शराब की माशा मांस मांसाहारी सारी दुकानें वो बंद कर दी जाए, नॉन वेजिटेरियन की सारी दुकानें बंद कर दी जाए। तो चलिए ठीक है, वो एक अलग बहस हुई, तो बीच बीच में कोई लोग बोल भी देते हैं, लेकिन आपकी पोजीशन क्या है साहब, आपकी हैसियत क्या है, उसको तो आपको कम से कम थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। और चलिए आपने पहली लाइन बोल भी दी कि राम मंदिर रामानंद संप्रदाय का है, चलिए मान लिया कि यहाँ तक किसी हद तक इसको जो है जस्टिफाई कर लेते, लेकिन दूसरी लाइन आप देखिए क्या कह रहे हैं कि शैव्य साकत साकत और जो है सनातनी सन्यासियों का नहीं है। भाई मतलब आप कौन होते हैं तय करने वाले, और वो लोग कहाँ जाएँगे जिन्होंने जो है वो संघर्ष किया वहाँ पर। जब अटल बिहारी वाजपेयी का जो भाषण देखा मैंने, तो उसमें मैंने कहीं नहीं सुना, अटल बिहारी वाजपेयी तो कह रहे हैं कि कुछ जमीन उबड़ खाबड़ है, नुकीली है जमीन, और जमीन को समतल करना पड़ेगा। तो अटल बिहारी वाजपेयी ने तो किसी संप्रदाय का नाम नहीं लिया। जब वो रथ यात्रा निकाली जा रही थी, जिसको लालू प्रसाद यादव ने केवल रोकने की हिम्मत दिखाई, उस रथ यात्रा में तो कहीं नारे नहीं लग रहे थे कि फला संप्रदाय के लोग आए, फला संप्रदाय के लोग वापस चले जाएँ, तो उसमें तो कहीं नारे नहीं सुने हमें। तो ये सारी चीजें अपने आप में जो है वो बहुत सारे विरोधाभास यहाँ पर खड़े करती है और ये सारी चीजें बताने के लिए काफी है कि आखिरकार संतों के अंदर गुस्सा क्यों है। संतों को जिस तरह से दरकिनार करके या संतों के, साधुओं की, धर्माचार्यों की जो शास्त्रों की विधि है उसको दरकिनार करके आप उद्घाटन करेंगे तो साधु संत सनातनी या जो है संन्यासी वो क्या आपके उस उद्घाटन में आएँगे? भाई अगर आपको जो है वो ये कहना है कि मेरे को नवरात्रि की जो है वो कढ़ाई करनी है, जैसे आमतौर पर हम अपने गांव देहात में अपने जो है वो घरों में करते हैं कि भाई ठीक है कि नवरात्रि की कढ़ाई करनी है। अब मैं कहूं कि आपको जो है वो बाबा जी आपको कल आना है और कल जो है वो घर के अंदर जो है वो नवरात्रि की कढ़ाई की पूजा रखी गई है और कल ही कंजकों को जमाएंगे, कन्याओं को जो है कल जमाएंगे और आप लोग भी जो है आ जाइएगा, आपकी भी भोजन की व्यवस्था करेंगे, आपको भी कुछ दान पुण्य देंगे। तो आदमी आएगा क्या? क्या कोई बाबा जी, कोई साधु सन्यासी उसके अंदर आएगा क्या? वो फट से कहेगा मूर्ख आदमी हो क्या, जब नवरात्रे आएंगे तभी तो नवरात्रों के लिए पूजन पाठ होगा, तभी तो नवरात्रों के नाम की तुम कढ़ाई करोगे, पूजन करोगे, उसी की भोजन व्यवस्था तभी तो करोगे। अब मैं कह दूं कि पंडित जी आप कल आ जाइए या धर्माचार्य जी आप आ जाइए, साधु संत जी आप आ जाइए और कल जो है वो शिवरात्रि के नाम का जो है वो आपको भोजन कराऊंगा, कैसे आ जाएगा कोई? और इसी बात को जो है वो धर्माचार्य कह रहे हैं यहां पर कि राम जन्मभूमि का उद्घाटन जो होना है उसके लिए सबसे उत्तम समय, सबसे उपयुक्त समय वो रामनवमी का था। रामनवमी को राम जी का जन्म हुआ माना जाता है, तो जन्म के दिन उद्घाटन, ये प्राण प्रतिष्ठा हो, इससे बढ़िया, इससे उत्तम और क्या हो सकता है? और रामनवमी ऐसा नहीं कोई बीस साल बाद में आने वाली है कि कुंभ का मेला है, चलो एक बार भर दिया और अब जो है कुंभ का मेला अब कई साल लग जाएंगे तो ठीक है बीच में करो, खत्म करते हैं। अप्रैल में जो है वो आ रही है, लेकिन अप्रैल में आचार संहिता भी तो आ जाएगी और अप्रैल से पहले आ जाएगी आचार संहिता। तो अप्रैल से पहले जब आचार संहिता आ जाएगी तो फिर जो मोदी जी को जाना है और फिर उधर जो गाने बजेंगे वो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, जो नारे वहां पर लगेंगे, फिर उनका क्या होगा? फिर वैसे ही जो है चुनाव आयोग पर चार उंगलियां फटाफट उठती रहती है, फिर और चालीस चालीस उंगलियां उठ जाएंगी और चार सौ सवाल वहां पर उठ जाएंगे।
और इसको लेकर के अब कांग्रेस भी आक्रामक हो गई है और कांग्रेस ने भी मोर्चा संभाल लिया है। कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह, उन्होंने भी पलटवार किया है। कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह क्या कह रहे हैं, जरा वो भी मैं आपको सुनवा देता हूँ। दिग्विजय सिंह का जो बयान आया है इसको लेकर के जब शंकराचार्य वहाँ पर जाने से मना कर रहे हैं तो दिग्विजय सिंह ने क्या कहा है जरा उसको भी सुन लीजिए, समझ लीजिए। और ये कह रहे हैं कि रामलला प्राण प्रतिष्ठा पर दिग्विजय सिंह ने निशाना साधा। इस वक्त की बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूँ, रामलला को लेकर के निशाना साधा है और राम मंदिर का उद्घाटन राम के लिए नहीं चुनाव के लिए हो रहा है। दिग्विजय सिंह इस बात को कह रहे हैं कि राम मंदिर का उद्घाटन चुनाव के लिए हो रहा है। प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शंकराचार्यों के बदले नेताओं की उपस्थिति पर उठाया सवाल कि शंकराचार्य तो जा नहीं रहे हैं और नेताजी जा रहे हैं। दिग्विजय सिंह ने सोशल मीडिया पर वीएचपी यानी विश्व हिंदू परिषद, आरएसएस और बीजेपी पर हमला बोला है। तो उनका जो ट्वीट है वो भी मैं आपको आगे दिखाऊँगा। तो रामलला प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के दिग्विजय सिंह यहाँ पर बीजेपी पर निशाना साध रहे हैं कि आप शंकराचार्यों को तो बुला नहीं रहे और आप धर्माचार्यों को बुला नहीं रहे हैं और आप बुला रहे हैं नेताओं को कि फलाना नेता आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फलाना नेता क्यों हो रहा है, फलाना नेता कहाँ है। दरअसल वो छिटाकसी कसने के लिए एक सुगम रास्ता। ये ट्वीट देखिए आप शंकराचार्य दिग्विजय सिंह का, ये कह रहे हैं कि राम मंदिर निर्माण में किसी को कोई ऐतराज नहीं था। पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव जी यह कार्य सभी मान्यता प्राप्त शंकराचार्य द्वारा रामालय न्यास के माध्यम से करवाना चाहते थे, ना कि वीएचपी के द्वारा, विश्व हिंदू परिषद के द्वारा, आरएसएस के द्वारा। ये विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस का जो संगठन है, ये राजनीतिक संगठन, बीजेपी का राजनीतिक संगठन है। ये क्या सनातन धर्म को पालन करने वाले हमारे धर्म गुरु शंकराचार्य हैं, धर्माचार्य हैं, या ये विश्व हिंदू परिषद वाले, बीजेपी वाले, आरएसएस वाले हैं? जरा सोचिए इस बात को। इस बात को जो है वो यहाँ पर दिग्विजय सिंह ने कहा। दिग्विजय सिंह कह रहे हैं कि राम मंदिर को लेकर के किसी को कोई एतराज नहीं था। पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव जी, उनका ये मानना था कि एक रामालय के नाम से ट्रस्ट बनाया जाए और उस ट्रस्ट के जरिए ही राम मंदिर का निर्माण हो। लेकिन वो सारी बातें पीछे रह गई साहब, वो सारी चीजें पीछे छोड़ दी गई और अब आगे कौन दौड़ रहा है किसी को कहने की आवश्यकता नहीं है, किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है कि आगे अब पहले नंबर पर किसकी कुर्सी रहेगी और उस पहले नंबर से फिर दस नंबर तक कुर्सियों की जगह नहीं मिले शायद। किसका आसन किस तरह से लगेगा। कह रहे हैं कि सोनिया गांधी क्यों नहीं जा रही है, मल्लिकार्जुन खड़गे क्यों नहीं जा रहे हैं, लेकिन कोई ये पता है कि उनकी कुर्सियाँ कहाँ लगेंगी? या तो आप बुलाइए मत, या तो आप किसी नेता को मत बुलाइए, सीधे तौर पर कहिए कि ये राम मंदिर का निर्माण हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। धर्माचार्य शंकराचार्य जिस तरह से चाहे, जैसे चाहे, जब चाहे, जब उनको लगे कि हाँ शास्त्रों के हिसाब से अब सही, अब उचित है, तो उस दिन अपना जो है वो राम मंदिर का उद्घाटन का समय निकाले और उसका उसका जो है वो खूब भव्य तरीके से उसका उद्घाटन किया जाए और उसके बाद में फिर जो है वो इनवाइट किया जाए कि पहले श्रद्धालु के तौर पर, प्रथम सेवक के तौर पर, प्रथम सेवक प्रधानमंत्री नहीं बल्कि इस देश की जो प्रथम नागरिक है उपराष्ट्रपति जी माननीय द्रौपदी मुर्मू जी, उनको बुलाया जाए। उनको बुला करके सबसे पहले इस देश की जो पहली नागरिक है उनको इस देश का पहला श्रद्धालु बनने का हक दिया जाए। अब वो आए ना आए वो उनकी निजी आस्था है कि वो राष्ट्रपति के पद पर रहती हुई वो आना चाहती है कि नहीं आना चाहती है, वो उन पर छोड़ दिया जाए। और इसको लेकर के किसी प्रकार की कोई टीका टिप्पणी नहीं होनी चाहिए कि राष्ट्रपति जी क्यों नहीं आ रही है। अब कोई ये पूछ रहा है, ये बता रहा है कि सोनिया गांधी को क्यों नहीं आ, सोनिया गांधी क्यों नहीं आ रही है, राहुल गांधी क्यों नहीं आ रहे हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे क्यों नहीं आ रहे हैं, अखिलेश यादव क्यों नहीं आ रहे हैं, हैं? ममता बनर्जी क्यों नहीं आ रही है? कोई ये पूछ रहा है कि राष्ट्रपति जी क्यों नहीं जा रही है, द्रौपदी मुर्मू जी वो क्यों नहीं जा रही है वहां पर, या उनको न्योता गया है या नहीं गया है, उनको न्योता भेजा है या नहीं भेजा है? ये सारे सवाल जो बड़े सवाल है, वाजिब सवाल है। भाई सोनिया गांधी से तो इस देश में आज की तारीख में अगर हैसियत की बात करें, पोजीशन की बात करें, तो वो माननीय राष्ट्रपति जी पहले बनती हैं। बुलाइए ना माननीय राष्ट्रपति जी को, और माननीय राष्ट्रपति जी को इस बात का मौका दीजिए कि वो पहली श्रद्धालु बने, वही बने। और वहां पर धर्माचार्य शंकराचार्य जो भी हैं, जो बखूबी जानते हैं कि कब है, जो है विधि, किस विधि के अनुसार कब जो है उद्घाटन होना चाहिए, उस तरह से उद्घाटन करने दीजिए, क्या समस्या है? लेकिन क्या फिर वही समस्या है कि साहब चुनाव चाहिए, चुनाव में जीत चाहिए, चुनाव में जीत के लिए मंदिर चाहिए, और मंदिर अगर पहले नहीं बना तो फिर वो जो है वो कैसे हम लोग उसको चुनाव में भुनाएंगे और कैसे फिर उसके ट्रक बना बना करके चलाएंगे, हैं? वो टेम्पो में कैसे जो है वो बना बना करके दिखाएंगे कि साहब देखिए हमने क्या कुछ कर दिया है। ये सारी बातें हैं। बहरहाल बड़ी खबर है, मैं उम्मीद करता हूं आपको पूरी खबर और इस खबर की जो गंभीरता है, इस खबर की जो गहराई है, वो आपको समझ में आई होगी। बहुत बड़ी खबर है और मैं चाहता हूं कि इस खबर को आप लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि इस तरह से खोल करके बिल्कुल आसान भाषा में सारे पहलुओं को बगैर लाग लपेट के शायद कोई आपके सामने नहीं रखे या लोगों के सामने नहीं रखे। इसलिए कम से कम आप इस खबर को लोगों तक पहुंचाइए, अपनी भी जिम्मेदारी निभाइए।
ताकि लोगों तक सही बात पहुंचे। शेयर कीजिए इस खबर को, हर हाल में शेयर कीजिए, जरूर शेयर कीजिए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी है उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।